Hello friends, welcome back to my channel. Last video में ये जो साड़ी और ब्लाउज़ आप कलर देख रहे हैं, इसके कलर के लिए यूज़ किया था मैंने Brush Pen कैमलिन ब्रांड के। आप देख सकते हैं इनके कलर्स कितने ब्राइट हैं। अभी इस वीडियो में मैं इन पे जितना भी आप रेफरेंस में देख सकते हैं कि जो भी क्लॉथ्स होते हैं उसके जितने फोल्ड्स होते हैं, जितने भी आ, उसकी लेयर्स होती हैं, तो वहाँ पर एक शेडो क्रिएट होती है। क्लॉथ्स आप कोई भी कलर का पहनोगे उसमें जो शेडो क्रिएट होती है वो शेडो यहाँ क्रिएट करेंगे हम। और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लैक कलर की Colour Pencil. यस, आप देख रहे हैं जो रेड ब्लाउज़ है वहाँ पर मैं मुझे जितना उसमें दिख रहा था डार्क पोर्शन शेडोज़ एरिया वो मैंने ब्लैक से किया। Then मैं रेड रेड पेंसिल यूज़ कर रही हूँ डॉम्स की। अभी मैं थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए, थोड़ा सा उस जगह को लाइट करने के लिए अगेन वाइट पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। Brush Pen के ऊपर Colour Pencil यूज़ करने से एक बेनिफिट होता है कि जो Brush Pen के स्ट्रोक्स होते हैं वो जो पहले बहुत ज़्यादा विजिबल थे, जब हम उसके ऊपर शेडो क्रिएट करते हैं, Colour Pencil को यूज़ करते हैं, चाहे वो सेम कलर की Colour Pencil हो, लेकिन वो जो स्ट्रोक्स होते हैं वो उनको बहुत ज़्यादा, बहुत मतलब हाई लेवल पे वो उनको हाइड कर देती है। अभी यहाँ पर जो स्किन कलर का पोर्शन है साड़ी में, वहाँ पर शेडो के लिए जो भी रिंकल्स फोल्ड दिख रहे हैं उसके लिए मैं यही ब्लैक पेंसिल फिर से यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पर क्योंकि ये स्किन कलर का पोर्शन है, लाइट है, तो यहाँ पर हम पेंसिल को बहुत लाइट हैंड यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि अगर डार्क करेंगे तो अच्छा नहीं दिखेगा डार्क ब्लैक। अभी मैं थोड़ा सा ये स्किन कलर यूज़ कर रही हूँ। अभी जो यहाँ साइड का एरिया है वहाँ पर भी मैं शेडो कंप्लीट कर रही हूँ। अभी हमारा ऊपर का पोर्शन में शेडो सारा कंप्लीट हो गया है। अब जो साड़ी का नीचे का पोर्शन है वहाँ पर भी हमें वही सेम वही मेथड फॉलो करना है। उसके लिए जहाँ जहाँ पर हमारे रिंकल्स हैं, पहले हमें दिख रहे थे, जितने भी फोल्ड हैं वो जो हमारे रेफरेंस में जहाँ हमें दिख रहे हैं, डार्क ब्लैक एरिया है, हाई लेवल ब्लैक है बिल्कुल एग्जैक्ट, तो हम वहाँ पर बिना कुछ सोचे ब्लैक पेंसिल से यूज़ कर सकते हैं। जहाँ बहुत डार्क है वहाँ बहुत डार्क, जहाँ लाइट है वहाँ थोड़ा सा लाइट लेवल पे।
जितने भी फोल्ड हैं सिर्फ रेफरेंस को देखते हुए वैसे ही ड्रॉ करते जाना है, आपको और कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है इसमें। अभी एक बार शेडो क्रिएट हो जाने के बाद जो ब्लू कलर की पेंसिल है उससे हम पूरी ब्लू ब्लू साड़ी के ऊपर आप देख रहे हो जहाँ जहाँ पर मैंने ब्लू पेंसिल का यूज़ किया है वहाँ का जो इफ़ेक्ट है और जो Brush Pen के जो स्ट्रोक्स वाला इफ़ेक्ट था आप देख सकते हो उसमें कितना ज़्यादा डिफरेंस है। एक कंट्रास्ट ब्राइटनेस का जो एक कॉम्बिनेशन है वो बहुत प्यारा आ रहा है और सारे कलर भी आ, बहुत अच्छे दिख रहे हैं। यहाँ पर ये ब्लैक कलर का शेडिंग कंप्लीट हुआ। अगर हमें डार्क थोड़ा कम दिख रहा है या कहीं पर Brush Pen के स्ट्रोक्स अभी भी ज़्यादा दिख रहे हैं तो वहाँ पर एक हम एक और कोट कर सकते हैं पेंसिल से। अभी जो उनके बैक साइड का पोर्शन है थोड़ा सा मैंने उसको कंप्लीट किया, नीचे का एरिया, साइड, एंड आप देख सकते हैं कि ये हमारा ड्राइंग कंप्लीट हो चुका है। इस ड्राइंग के तीन वीडियो हैं, ये इसका फाइनल वीडियो है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, good bye.